Hi friends, myself doctor Jitendra Singh. आज मैं अपने इस मेडिकल पाठशाला चैनल पर जो अपन step by step approach to ECG interpretation उसके बारे में जो वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, उसी के कंटिन्यूएशन में दोस्तों अपन नेक्स्ट वीडियो रिकॉर्ड करने वाले हैं दोस्तों आज, वो है QRS complex interpretation. जैसा कि मैं बार बार बता चुका हूँ, ये सिक्स स्टेप अप्रोच अपने को रखनी है हमेशा। जब भी अपन ईसीजी स्ट्रिप देखेंगे तो उसमें फर्स्ट स्टेप है जनरल इंप्रेशन कैसा है, कैलिब्रेशन, देन रिदम इंटरप्रिटेशन। ये तीनों के बारे में दोस्तों अपन वीडियो रिकॉर्ड कर चुके हैं। आज अपना वीडियो रिकॉर्ड जो करेंगे अपन QRS complex interpretation या QRS complex के बारे में, R wave progression, axis deviation, bundle branch block, उसके बाद हाइपरट्रॉफी, इसमें एट्रियल वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी देखेंगे दोस्तों। Then finally we will discuss about the ischemia, that is S T elevation, S T depression, Q wave के बारे में दोस्तों अपन पढ़ेंगे। तो दोस्तों आज अपना जो वीडियो रिकॉर्ड करने वाले हैं वो है Q, QRS complex assessment. इसमें भी दोस्तों पहले अपन देखेंगे R wave progression. R wave progression, R wave progression में दोस्तों इसका क्या मतलब है, आर, आर वेव प्रोग्रेशन का क्या सिग्निफिकेंस है, क्या मीनिंग है दोस्तों, आज हम ये सब सीखेंगे। तो जैसा कि ये वाली स्लाइड में पहले भी कई बार आप लोगों को दिखा चुका हूँ, नॉर्मल कंडक्शन पाथवे, ऐसे नोड जो होता है अपने हार्ट में, वहाँ से इलेक्ट्रिकल करंट जनरेट होता है, इसलिए इसको अपन pacemaker of the heart बोलते हैं। उसके बाद ये करंट एट्रिया में फैल जाता है, एट्रिया से फाइनली ये एवी नोड में आता है, एवी नोड से बंडल ऑफ हिज में जाता है, बंडल ऑफ हिज से बंडल ब्रांच ब्लॉक में बंडल ब्रांच में जाता है दोस्तों। उसके बाद बंडल ब्रांच में भी left bundle branch, then right bundle branch, bundle branch and finally Purkinje fibre के थ्रू वेंट्रिकुलर वॉल में फैल जाता है दोस्तों। तो अगर करंट, अगर दोस्तों ये करंट अपनी इस नॉर्मल पाथवे को, नॉर्मल कंडक्शन पाथवे को फॉलो करता है, तो हार्ट के अंदर जो फाइनल करंट का डायरेक्शन है, डायरेक्शन ऑफ करंट फ्लो जो हार्ट में होगा, जो फाइनल वेक्टर करंट का बनेगा, उसकी डायरेक्शन, डायरेक्शन जो है left downward and lateral direction होती है दोस्तों। Left downward and lateral direction में, जो अभी मेरे हाथ की डायरेक्शन है या पेन की डायरेक्शन है, इस डायरेक्शन में दोस्तों करंट का नॉर्मल वेक्टर होता है। तो आर वेव प्रोग्रेशन एबनॉर्मेलिटी, इससे आपको क्या समझ में आता है? जैसे अपने को देखना है आर वेव प्रोग्रेशन नॉर्मल है या गुड है या पुअर है, ये अपन देखते हैं। तो दोस्तों आर वेव प्रोग्रेशन, अगर ये जो भी अपन ने कंडक्शन पाथवे पढ़ा करंट का, अगर इस डायरेक्शन को करंट फॉलो कर रहा है, इसी रूट से जा रहा है, तो उसका आर वेव प्रोग्रेशन नॉर्मल होगा और अगर आर वेव अगर कंडक्शन पाथवे इस पाथवे को फॉलो नहीं कर रहा है, नॉर्मल कंडक्शन पाथवे को फॉलो नहीं कर रहा है, तो उसका आर वेव PROGRESSION पुअर होगा दोस्तों। अभी अपन लर्न करेंगे कैसे ईसीजी में उसको देखते हैं। तो फिर से अपन स्लाइड पर आते हैं। दोस्तों मैंने आपको ईसीजी के बारे में बहुत ही डिटेल में पढ़ा चुका हूं पहले, लेकिन आज फिर से आप थोड़ा सा इस चीज़ को समझ समझिए एक बार कि जो अपना दो टाइप की लीड होती हैं, अपने जब ईसीजी मशीन होती है उसमें दो टाइप की लीड होती हैं, एक प्रीकॉर्डियल या चेस्ट लीड होती है, दूसरा लिम्ब लीड या हेक्सेक्सियल लीड होती है। दोस्तों जो लिम्ब लीड होती हैं, lead one, lead two, lead three and AVL, AVR and AVF, इनका दोस्तों जो अपने हार्ट पे जब अपन इनको बॉडी पे जब ओरिएंटेशन करते हैं तो इनका जो ओरिएंटेशन इस टाइप से होता है कि जो अपना हार्ट के अंदर नॉर्मल करंट फ्लो हो रहा है उसकी डायरेक्शन में ही इन लीड की डायरेक्शन होती है दोस्तों। इससे क्या मतलब है, जैसा कि इस डायग्राम में दिखाया है, lead one, lead two, lead three, इन तीनों की डायरेक्शन अपना जो नॉर्मल करंट फ्लो का वेक्टर है उसकी डायरेक्शन ये है left, lateral and downward, means इसी डायरेक्शन में होती है। तो अगर किसी लीड की डायरेक्शन अगर हार्ट में जो नॉर्मल करंट फ्लो की डायरेक्शन के सेम होती है तो उसके अंदर जो QRS COMPLEX बनता है वो पॉजिटिव बनता है दोस्तों। लेकिन अगर किसी लीड के अंदर जो करंट फ्लो की डायरेक्शन है हार्ट के अंदर नॉर्मल करंट फ्लो की डायरेक्शन है उसके अपोजिट डायरेक्शन में वो लीड की डायरेक्शन होती है तो दोस्तों उसमें नेगेटिव लीड बनती है। जैसा कि अपनी एवीआर लीड जो है उसकी डायरेक्शन ऊपर की तरफ है और जो करंट फ्लो की डायरेक्शन है वो नीचे की तरफ है, और जो अपनी एवीआर लीड है उसकी डायरेक्शन अपने राइट साइड में ऊपर की साइड में और जो करंट फ्लो की डायरेक्शन नीचे की साइड में। तो दोस्तों इसमें जो QRS COMPLEX बनेंगे वो नेगेटिव डायरेक्शन में बनेंगे। ये दोस्तों आपको मैं लीड वाले वीडियो में काफ़ी डिटेल में बता चुका हूँ, आप एक बार वो देख सकते हैं तो आपको ये पूरा समझ में आ जाएगा दोस्तों। लेकिन अगर हमको आर वेव PROGRESSION देखना है तो जितनी भी अपनी लिम्ब लीड हैं, जितनी भी अपनी हेक्सेक्सियल लीड हैं, उनमें सब में पॉजिटिव QRS होने चाहिए, पहली बात। बट ये अपन जनरली इतना देखने की जरूरत नहीं है, अपन सिंपली प्रीकॉर्डियल लीड ही देखते हैं अगर हमको आर वेव PROGRESSION को देखना है तो। तो precordial lead show better interpretation about R wave PROGRESSION. दोस्तों आप लोगों को मैंने बहुत डिटेल में बताया, लेकिन आप फिर से ये देखिए, आपको ये चेस्ट लीड अपने इस तरह से अरेंज होती हैं, जैसा मैंने बताया अप, इनका जो डायरेक्शन है हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में ये अरेंज होती हैं। ये वी सिक्स।
दोस्तों, इस तरह से अपने हार्ट में इसको, हार्ट को विजुअलाइज करने के लिए अपन चेस्ट लीड लगाते हैं। तो जो लीड V1 और V2 है, ये हार्ट के राइट साइड में होती हैं दोस्तों, इसलिए इनकी डायरेक्शन अपने करंट फ्लो की डायरेक्शन से अपोजिट होती है। आपको मैं बता चुका हूं, लीड वन, लीड V1 को अपन स्टर्नम के राइट साइड में लगाते हैं, लीड V2 को स्टर्नम के जस्ट बगल में ही लेफ्ट साइड में लगाते हैं, लेकिन ये कंपेरेटिवली हार्ट के राइट साइड में होती हैं दोस्तों दोनों ही लीड। तो इनके अंदर जो QRS complex बनेंगे वो नेगेटिव बनेंगे, क्योंकि इन लीड की डायरेक्शन अपने जो नॉर्मल हार्ट में करंट फ्लो है उससे ये अपोजिट डायरेक्शन में है। तो लीड V1 और लीड V2 के जब भी अपन QRS complex देखें तो उनके अंदर ये QRS complex negatively directed होने चाहिए, डाउनवर्ड डायरेक्टेड होने चाहिए, तो ये नॉर्मल है। अगर ये पॉजिटिवली डायरेक्टेड हैं तो ये एबनॉर्मल है दोस्तों। V3 and V4 जो लीड है उसमें ट्रांजिशन होता है, थोड़ा सा ये करंट की दिशा में होती है लेकिन थोड़ा सा ये राइट साइड में होती है, इसलिए इनके अंदर ट्रांजिशन होता है। ये positive, in between positive and negative हो सक होती हैं, पॉजिटिव भी हो सकती हैं, नेगेटिव भी हो सकती हैं। लेकिन फिर फाइनली जो V5 and V6 completely QRS positive direction में होते हैं दोस्तों। तो ये देखने के लिए हम कि are wave progression किसी भी चेस्ट जो अपन ने ईसीजी निकाला है उस ईसीजी स्ट्रिप के अंदर are wave progression good है या पुअर है, ये देखने के लिए दोस्तों हम सबसे पहले क्या देखेंगे उस ईसीजी स्ट्रिप के अंदर। अगर हमें देखना है कि इसका are wave progression good है या पुअर है तो हम सिंपली उसके V1, V2 lead को देखेंगे और V5, V6 lead को देखेंगे, क्योंकि V3, V5 तो पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है, तो इनको अपन इतना ध्यान नहीं देंगे। सिंपली अपन V1, V2 lead में कैसा रिफ्लेक्शन होना चाहिए QRS का, नेगेटिव डायरेक्शन में होना चाहिए दोस्तों, वो नॉर्मल है। V5, V6 में पॉजिटिव होना चाहिए। अगर इसका उल्टा है तो वो पुअर are wave progression है। अगर ये है कि V1, V2 में पॉजिटिव है, V5 sorry V1, V2 में नेगेटिव डिफ्लेक्शन है QRS का, और V5, V6 में पॉजिटिव डिफ्लेक्शन है QRS का, तो उसका गुड are wave progression है दोस्तों। तो हम जब भी ECG strip देखें तो ये चेस्ट लीड देखें, चेस्ट लीड में भी ये दो लीड देखें, V1, V2 और V5, V6, इन चार लीड को देख के हम बता सकते हैं कि इस, ई इस ECG strip के अंदर are wave progression good है या are wave progression poor है। ठीक है दोस्तों, तो ये वाली स्टेप देखिए, जैसा कि मैंने बताया, जो लीड V1, V2, V3 इन तीनों में ही QRS positive direction में हैं दोस्तों, अपवर्ड डायरेक्शन में ये लोग ये रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। लेकिन अगर मैं बात करूं AVF, AVL, इनके अंदर भी पॉजिटिव डायरेक्शन में रिफ्लेक्ट करते हैं इनके QRS complex. लेकिन AVR में सभी लीड, AVR में सभी वेव्स, जितनी भी वेव्स बनती हैं P, QRS and T, ये नेगेटिव डायरेक्शन में होनी चाहिए दोस्तों। तो AVR में नेगेटिव डायरेक्शन में है, बाकी सब में पॉजिटिव है, तो ये नॉर्मल या गुड are wave progression है। बट हम, मैंने जैसा बताया, are wave progression में देखने के लिए हम लिम्ब लीड नहीं देखते हैं, ओनली चेस्ट लीड देख के ही हम ये पता लगा लेते हैं कि इसमें are wave progression good है या are wave progression poor है दोस्तों। तो मैंने जैसा बताया V1 V2 में अगर नेगेटिवली डिफ्लेक्टेड QRS complex हैं एंड V5 V6 में पॉजिटिवली डिफ्लेक्टेड QRS complex हैं, तो ये कैसा है, गुड are wave progression है। और अगर ये इसका उल्टा होता है तो पुअर are are wave progression होता है। जैसा मैंने बताया दोस्तों आपको V3 and V4 lead जो है उसमें ट्रांजिशन होता है। आप देखिए V1 में नेगेटिव था, V2 में नेगेटिव था, V3 में पॉजिटिव होना स्टार्ट हुआ और V5 में पॉजिटिव ज़्यादा है, नेगेटिव बहुत कम है। लेकिन जैसे जैसे V5 आया टोटली पॉजिटिव है और इसमें V6 में और ज़्यादा टोटली पॉजिटिव है। तो दोस्तों इस तरह से हम कोई भी ECG strip जब आपके सामने आती है तो सबसे पहले देखेंगे उसकी चेस्ट लीड, चेस्ट लीड में V1 V2 एक साथ देखेंगे, V5 V6 एक साथ देखेंगे। अगर उसका गुड are wave progression हो रहा है तो V1 V2 negatively deflected QRS होंगे एंड V5 V6 में पॉजिटिवली डिफ्लेक्टेड QRS complex होंगे। अगर ये है तो हम कहेंगे कि इस ECG में इसका गुड are wave progression है। अगर इसका उल्टा होता है, V1 V2 में पॉजिटिव QRS बन जाते हैं या फिर V5 V6 में नेगेटिव QRS बन जाते हैं, तो दोस्तों हम बोलेंगे इसका पुअर are wave progression है। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।